जय श्री कृष्णा, राधे राधे। हमारे चैनल Om Gyan Sagar में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आप सभी के लिए एक बहुत ही सुंदर कहानी लेकर आए हैं। संकट के समय काम आते हैं आपके पुण्य। हर संकट दुख के समय में दान पुण्य और राम का नाम ही काम आता है। हर मुसीबत में जीवन में राम नाम धन इकट्ठा करने से जब ईश्वरीय सहायता की जरूरत होती है तब राम बैंक से वह धन का भोग कर सकते हैं और राम धन इस लोक और परलोक दोनों में काम आता है। इसलिए सभी को घर परिवार की सुरक्षा और उज्जवल भविष्य के लिए राम धन को लौकिक धन के साथ इकट्ठा जरूर करना चाहिए या फिर निस्वार्थ पुण्य कार्य करना चाहिए। मैं हूँ रीना शर्मा, आज आप सभी के लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही सुंदर प्यारी सी कहानी। आशा करती हूँ कि आप सबको ये कहानी बहुत ही अच्छी लगेगी। और हाँ, हमारे चैनल Om GyanSagar को सब्सक्राइब करना ना भूलें, प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक और सभी परिवार दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि सबसे पहले वीडियो आप सभी के पास पहुँचे, आप सभी सुन सके और सभी परिवार दोस्त रिश्तेदारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सके। तो चलिए जानते हैं। हर व्यक्ति को अपनी कमाई का कुछ न कुछ भाग धार्मिक कार्यों, मानव सेवा, सार्वजनिक कार्यों अथवा गरीब याचकों की सहायता के रूप में अवश्य खर्च करना चाहिए। कहते हैं ना, मानव के आड़े वक्त यानी बुरे समय में उनका यह किया गया दान पुण्य ही काम आता है। कभी-कभी दुर्घटना से भी आदमी बच जाता है तो सभी बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि जाने कौन सा punya karm किया जो दुर्घटना से बच गई। ऐसा भी देखा गया है कि कभी-कभी व्यक्ति को अचानक से ऐसा पद हासिल हो जाता है जिसके बारे में न तो उसने कभी सोचा होता है और न ही वह उसके काबिल होता है। उससे भी ज़्यादा योग्य व्यक्ति उस पद अथवा पुरस्कार से वर्जित रह जाता है। इसके पीछे व्यक्ति के द्वारा पूर्व में किए गए पुण्य बल की शक्ति मानी गई है, जो व्यक्ति को निरंतर संकटों और मुसीबतों से बचाते हुए सफलता दिलाती है। पुण्य बल कई प्रकार से अर्जित किया जा सकता है। सबसे सरल लाल कलम से राम नाम अंकित करना। जा पर कृपा राम की होई, ता पर कृपा कर ही सब कोई। आइए अब एक कहानी जानते हैं। एक नगर में धनी अहंकारी सेठ रहता था। वह दान पुण्य समय समय पर करता था, पर दान पुण्य का दिखावा भी बहुत करता था। वह सभी से बताया करता था कि मैंने ये काम किया, मैंने वहां पर दान दिया, मैंने वो काम किया। एक दिन सेठ ने तुला दान का विचार किया। उसने तुला में अपने वजन के बराबर का सोना गरीबों में बांटा। उसी नगर में एक संत भी रहते थे। सेठ ने उन्हें बुलाया और कहा कि मैंने अपने बाहर के बराबर का सोना गरीबों में बांटा है, उसमें से आप भी थोड़ा सा ले ले। संत ने कहा, मेरा प्रभु मुझे इतना देता है कि मैं उसमें बहुत सुखी हूँ। यदि आपकी इच्छा है तो आप इस तुलसी के पत्ते के बराबर सोना मुझे दे दो। अहंकारी धनी सेठ ने संत से तुलसी का पत्ता मांगा और अपने आदमी से तराजू लाने को कहा। संत ने तुलसी के पत्ते पर राम का नाम लिखकर सेठ को दे दिया। सेठ एक पलड़े पर तुलसी का पत्ता और दूसरे पलड़े में सोना रखने लगा, पर तुलसी के पत्ते वाला पलड़ा न हिला, यहाँ तक कि सेठ का पूरा खजाना खाली हो गया। सेठ के समझ में आ गया, राम नाम से अनमोल वस्तु इस संसार में नहीं है। सेठ संत के चरणों को पकड़कर बोला, महाराज, अहंकार ने मुझे अंधा बना दिया था, आपने मुझे सही मार्ग दिखाया है। मैं आपका सच्चे दिल से आभारी हूँ। सच्चे धनी तो आप है जिनके पास परम राम नाम रूपी धन है। इसलिए हमें नित्य प्रेम से राम नाम लिखना और लिखवाना चाहिए, जिससे प्रभु की कृपा से जीवन में परम सुख मिल सके। कठिन समय में दान पुण्य तथा राम का नाम ही काम आता है। जिस प्रकार लोग बैंक में एफडी बनवाते हैं और जरूरत पड़ने पर उस एफडी को तोड़कर उपयोग करते हैं, उसी प्रकार भक्त राम नाम लिखकर राम बैंक में जमा कर एफडी बनवाते हैं, ताकि भगवान राम उनकी समय अनुसार मनोकामना पूर्ण करे। हारी बीमारी, ग्रह बाधा, विपत्ति के समय उनका पुण्य प्रताप व्यक्ति के घर परिवार की रक्षा करता है। जिस प्रकार व्यक्ति कमाए हुए धन का विपत्ति के समय उपयोग करने के लिए बैंक में जन जमा करता है और जरूरत पड़ने पर उसका भोग करता है, ठीक उसी प्रकार मनुष्य को जीवन में राम धन इकट्ठा करना चाहिए। जब ईश्वरीय सहायता की जरूरत हो तो राम नाम बैंक से वह राम नाम रूपी धन के पुण्य फल का भोग कर सके। अलौकिक धन इस लोक में काम आता है तथा राम नाम धन इस लोक तथा परलोक दोनों में काम आता है। अतः सभी को घर परिवार की सुरक्षा एवं उज्जवल भविष्य के लिए लौकिक धन के साथ राम नाम धन जरूर इकट्ठा करना चाहिए। फिर कोई भी निस्वार्थ पुण्य कार्य अवश्य करना चाहिए। भगवान राम का नाम स्वयं लिखना और दूसरों से लिखवाने के लिए प्रेरित करने वाले की प्रभु चोट चपेट दुर्घटना आदि से रक्षा करते हैं। संकट क्या होता है ये सच्चे राम भक्त जानते ही नहीं है। जय श्री राम। संकट के समय काम आते हैं आपके punya karm और राम का नाम। जा पर कृपा राम की होई, तापर कृपा करी सब कोई। कठिन समय में दान पुण्य तथा राम का नाम ही काम आता है, इसलिए राम नाम का धन जरूर इकट्ठा करना चाहिए। सतयुग में तप से, त्रेता युग में यज्ञ से, द्वापर में दान से जो फल मिलता है, कलयुग में केवल श्री राम नाम स्मरण से ही उस फल की सहज प्राप्ति हो जाती है। राम के जप से ही जीवन की जन्म जन्मांतर की समस्त यादि व्याधि दूर हो जाती है और प्रभु शरण गति की प्राप्ति भी हो जाती है। हिंदू धर्म में मान्यता है कि राम का नाम लेने से भक्तों की सभी प्रकार की परेशानियां खत्म हो जाती है। कई बार तो राम नाम लेने से ऐसे फल भी मिलते हैं जिसकी कभी कल्पना भी नहीं की होती। यूं तो राम नाम कभी भी लेने और लिखने से कृपा प्राप्त होती है, लेकिन रामनवमी पर ऐसा करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। शास्त्रों के अनुसार संसार में राम नाम से बढ़कर और कुछ भी नहीं है। हिंदू धर्म में राम के हर अक्षर में सुख की प्राप्ति है। र के उच्चारण करने से हमारे सारे पाप बाहर निकल जाते हैं और मैं के उच्चारण से मन के कपाट बंद हो जाते हैं, जिससे पाप फिर से मन में प्रवेश नहीं कर सकता। ऐसा कहा जाता है कि इस कलयुग में केवल राम के नाम से सारे मनोरथ पूर्ण हो सकते हैं। राम नाम जपने की अपेक्षा सौ गुना अधिक पुण्य राम का नाम लिखने से मिलता है। माना जाता है कि लाल रंग की स्याही से श्री राम का नाम लिखने से हनुमान जी भी प्रसन्न होते हैं। इससे शनि, राहु और केतु जैसे अशुभ ग्रहों का प्रकोप कम हो जाता है। राम नाम लिखने से मन एकाग्रत होता है और स्मरण शक्ति में वृद्धि होती है। राम शब्द की ध्वनि जीवन से सभी दुखों को मिटाने की क्षमता रखती है। ध्वनि वैज्ञानिकों को माने तो राम नाम के उच्चारण से मन शांत होता है। इससे घर में सुख समृद्धि और शांति आती है, साथ ही जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार भी बढ़ता है। राम शब्द दो बीजाक्षरों अग्नि बीज और अमृत बीज से मिलकर बना है। ये अक्षर दिमाग, शरीर और आत्मा को शक्ति प्रदान करते हैं। राम नाम का तीन बार उच्चारण हजारों देवताओं का स्मरण करने के समान माना जाता है। जय श्री राम। आशा करते हैं कि हमारी जानकारी आप सभी को जरूर पसंद आएगी और हाँ, हमारे चैनल Om Gyan Sagar को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक, सभी परिवार दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं ऐसी एक और नई जानकारी के साथ। जब तक आप सभी लोग स्वस्थ रहे, मस्त रहे, खुश रहे, तरक्की करें। भगवान आप सबकी हर मनोकामना पूरी करे और हमेशा ऐसे ही मुस्कुराते रहे। जय श्री कृष्णा, राधे राधे, धन्यवाद।